प्यारे दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का अपने इस YouTube चैनल TopperGalaxy पर। तो आज के इस वीडियो पे हम लोग करने वाले हैं अपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि board exam में आपको 10 नंबर के लिए पूछे जाएंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे जो 50 आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होने वाले हैं, ये आपके हिंदी जो है आपका सामान्य हिंदी है और साहित्य हिंदी दोनों प्रकार के छात्रों के लिए आपके इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अब ऐसा नहीं है कि यहाँ पर सामान्य हिंदी वाले के लिए ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो दोनों पेपर में आएगा, ठीक है। तो पूरा वीडियो आपको अंत तक देखना है और ये आपको जो लगातार सीरीज चल रही है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की, इसको अगर लगातार आप अटेंड करेंगे तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो 10 नंबर का है उसको आप 100% पूरा का पूरा सही करके आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, हम लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। आते हैं अपने पहले क्वेश्चन पर। देख सकते हैं यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो आपको आंसर देना है और आप देखिए अपना टेस्ट भी कर सकते हैं इस प्रकार से, मतलब जैसे कि मैं आपको क्वेश्चन करा रहा हूं, इसी के साथ साथ आप लोग यहां पर अपने जो है दिमाग में आंसर सोच लिया करिए पहले से, ठीक है। और अगर मैं वही बताता हूं तो मान लीजिए कि आपका सही है, ठीक है ना, तो इस प्रकार से आप अपना टेस्ट भी कर सकते हैं कि तैयारी किस लेवल तक पहुँच चुकी है। तो पहला क्वेश्चन है, नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना की है, तो किसने करी है, चलिए बताइए। यहाँ पर आपके सामने है रामचंद्र शुक्ल जी, श्याम सुंदर दास, बाल मुकुंद गुप्त या हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो राइट आंसर आप लोग लगाएंगे यहाँ पर श्याम सुंदर दास, ठीक है ना। तो यहाँ पर बाबू श्याम सुंदर दास जी ने नागरिक प्रचारिणी सभा की स्थापना की, इसलिए आपका ख नंबर विकल्प आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि वीर गाथा काल के कवि हैं, बताइए वीर गाथा काल के कवि कौन है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर वीर गाथा काल सबसे पहले बताइए किसे कहा जाता है, ठीक है। तो ये आपका होता है आदिकाल, आपको पता तो होगा ही, है ना। तो आदिकाल के कवि यहाँ पर देखिए आपके सामने भूषण हो गया, केशव हो गया, छत्रसाल, तो ये सब आपके क्या है रीति काल के हैं। बचा कौन यहाँ पर देखिए, इसमें जो है गलत लिखा है, इसको कर लीजिएगा आप लोग चंद बरदाई। क्या करना है आपको, चंद बरदाई कर लेना है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका यही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर गा, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा है, इसमें चंद बरदाई कर लेना है, यहाँ पर चार रहेगा। तो चलिए आप लोग गा नंबर कर लीजिए, आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन गा। अगला क्वेश्चन देखिए, तो यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है, भारतेंदु से पूर्व के लेखक हैं, भारतेंदु से पूर्व के लेखक। तो अब यहाँ पर आपके सामने देखिए पहला है सदा सुखलाल, फिर आपका चंद्र शर्मा गुलेरी, नेक्स्ट आपका श्याम सुंदर दास और अगला है राय कृष्ण दास। तो राइट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा सदा सुखलाल, मुंशी सदा सुखलाल यहाँ पर भारतेंदु से पूर्व के लेखक हैं। तो राष्ट्र आप लोग यहाँ पर कर लीजिएगा सही ऑप्शन नंबर का। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर प्रश्न संख्या चार है, आधुनिक गद्य का जनक कहा जाता है। बताइए आधुनिक गद्य का जनक किसे कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, रमाशंकर लाल शुक्ल या रसाल बोलते हैं इनको। नेक्स्ट यहाँ पर है रामचंद्र शुक्ल, अगला है आपका हजारी प्रसाद द्विवेदी को या भारतेंदु हरिश्चंद्र को। तो देखिए आधुनिक कह रहा ना, आधुनिक, तो यहां पर आप लोग लगाएंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र को, ठीक है ना। गद्य का जनक कहा जाता है किसे, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को, क्योंकि इन्हीं के नाम से भारतेंदु युग भी आपका एक जो युग है उसका नाम पड़ा था। तो यहां पर आप लोग लगाएंगे चौथा विकल्प, कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने देख सकते कह रहा है, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित पत्रिका। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन इस प्रकार से भी आ सकता है या क्वेश्चन पूछ सकता है जैसे अथवा में करके दिया गया है कि आचार्य महावीर प्रसाद ने द्विवेदी ने किस पत्रिका का संपादन किया, तो आपको पता है सरस्वती पत्रिका यहाँ पर सही होगा, बिना सोचे समझे आपको खा नंबर विकल्प सही कर देना, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी लेखक हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी लेखक हैं, भारतेंदु युग के लेखक हैं, द्विवेदी युग, शुक्ल युग या प्रेमचंद युग। तो यहाँ पर आपको पता है महावीर प्रसाद द्विवेदी सॉरी द्विवेदी जो हैं ये द्विवेदी युग के लेखक हैं। किससे? द्विवेदी युग के लेखक हैं। तो यहाँ पर खा विकल्प आपका सही हो जाएगा। और हाँ एक चीज ध्यान देना है, महावीर महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर ही इस युग का नाम आपका द्विवेदी युग पड़ा था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सही विकल्प हो जाएगा ऑप्शन खा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर सेवन नंबर क्वेश्चन दिया गया है, फोर्ट विलियम कॉलेज स्थित था, तो अथवा करके है कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कहाँ हुई या कहाँ स्थित था, आपको बताना है। किसी भी प्रकार से क्वेश्चन आएगा उसको तोड़ फोड़ के हमें एकदम धुआं धुआं कर देना है। चलिए आगरा हो गया, मद्रास हो गया, कलकत्ता हो गया, हैदराबाद। तो यहाँ पर आपको राइट आंसर लगा देना है यहाँ पर कलकत्ता, ठीक है ना। फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ स्थित है या कहाँ स्थापना हुई, तो कलकत्ता में हुई थी, तो हम लोग सातवें का लगाएंगे यहाँ पर आपका गा नंबर विकल्प। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन नंबर एट, आठवां क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, आनंद कादम्बनी के संपादक हैं। आनंद कादम्बनी ये पत्रिका है और इस पत्रिका का संपादन किसने किया है? गुलाब राय, प्रताप नारायण मिश्र, बद्री नारायण चौधरी या प्रेम घन। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मिस्टेक है तो बद्री नारायण चौधरी कर लीजिएगा। इसके बाद है प्रगतिवाद युग की, ठीक है, तो यहाँ पर आपको लगा देना है ऑप्शन नंबर गा में, ठीक है ना। तो गा नंबर विकल्प आपका सही हो जाएगा, बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन की है आनंद कादम्बनी ये पत्रिका, ठीक है ना, ये आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए कह रहा है कि सरस्वती के संपादक, जो सरस्वती पत्रिका है इसके संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, तो लगा लीजिए खा नंबर विकल्प आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर टेन। देख सकते कह रहा है कौन सी रचना रामवृक्ष बेनीपुरी की नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पर है पतितों के देश में माटी की मूर्तें, गेहूं और गुलाब, पृथ्वी पुत्र, ठीक है ना। तो राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर घा आपको लगाना, जो यहाँ पर आपका देखिए राम वृक्ष बेनीपुरी जी की रचना नहीं है। तो यहाँ पर जो पृथ्वी पुत्र है किसकी है, डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल जी के है, इसलिए यहाँ पर आपका नहीं शब्द आया है, तो हमारा घा विकल्प सही होगा। बाकी के जैसे पतितों का देश हो गया, गेहूं और गुलाब हो गया, माटी की मूर्तें हो गई, ये सभी क्या है राम वृक्ष बेनीपुरी जी की कृतियां हैं और नहीं आया है तो इसलिए हम लोग लगाएंगे ऑप्शन घा में। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है रेखा चित्र पर आधारित रचना है, ठीक है, रेखा चित्र पर आधारित रचना क्या है? मुद्रा राक्षस, साहित्यावलोकन, अतीत के चलचित्र या अंतरिक्ष। तो आपको पता है जो अतीत के चलचित्र है ये महादेवी वर्मा जी का क्या है, रेखा चित्र। तो इसी में लगा लीजिए आप लोग यहाँ पर गा नंबर विकल्प आपका इसमें बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं, नंबर ट्वेल्व है यहाँ पर स्मृति की रेखाएं कृति है। स्मृति की रेखाएं ये किस की कृति है? तो आपको पता है महादेवी वर्मा, इसमें भी आपका राइट आंसर हो जाएगा। स्मृति की रेखाएं, अतीत के चलचित्र यहाँ पर हो गया, यामा हो गया, ठीक है ना, नीरजा, निहार, ये सभी क्या है, महादेवी वर्मा जी की कृतियां हैं। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पर आपके सामने है हिंदी के रेखा चित्रकार हैं, तो यहाँ पर फिर से आपका क्या आता है नाम, ऑप्शन नंबर खा ही आपका आएगा, यानी महादेवी वर्मा ही हैं रेखा चित्रकार आपके हिंदी की, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर है हंस के संपादक, जो हंस पत्रिका है आपकी, इस पत्रिका का संपादन किसने किया था बताइए। तो हंस पत्रिका का संपादन यहाँ पर मुंशी प्रेमचंद, किसमें लगाएंगे आप लोग, या तो हंस पत्रिका का संपादक देखिए संपादक थे, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकता है। तो यहाँ पर आप लोग लगा लीजिएगा ऑप, तो यहाँ पर देखिए आपको क्या लगाना है, तो आपका राइट आंसर देखिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहां पर घा, मुंशी प्रेमचंद जी ने हंस पत्रिका का संपादन किया या संपादक थे, ठीक है। तो लगा लीजिएगा आप लोग घा विकल्प आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, तिब्बत यात्रा के लेखक, तिब्बत यात्रा के लेखक कौन है यहाँ पर आपके, तो इसमें आप लोग लगाएंगे यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो है आपका गा, यानी कि जो राहुल सांकृत्यायन, क्योंकि ये एक प्रकार से यात्रा वृत्तांत पर आधारित कृतियां हैं और ज्यादातर इन्होंने इसी प्रकार की कृतियों का संपादन किया है। तो आपका राइट आंसर यहाँ पर लगाएंगे हम लोग गा विकल्प आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। डायरेक्ट यहाँ पर लगाएंगे हम लोग राहुल सांकृत्यायन में। अगला क्वेश्चन, छायावादोत्तर युग का काल, छायावादोत्तर युग, ठीक है, इसको बताना है कि यह जो इसे शुक्लोत्तर युग भी बोलते हैं, तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? तो देखिए उन्नीस सौ अड़तीस से अब तक जो है ये आपका सही विकल्प होगा, घा नंबर आप लोग इसमें सही कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर सत्रह नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि द्विवेदी युग का नामकरण हुआ, द्विवेदी युग का जो नामकरण है यह किसके नाम पर हुआ था? तो मैंने अभी आपको जस्ट बताया था कि महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर द्विवेदी युग का नाम द्विवेदी युग जो है रखा गया था, ठीक है। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर जो पहला ऑप्शन है इसको आप लगा देंगे, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पहला, ठीक है, का नंबर आप सही कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन यहां पर 18 नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रसिद्ध आलोचक है? तो आलोचना के क्षेत्र में भाई साहब किसी अगर एक का नाम आता है तो वो है रामचंद्र शुक्ल जी। कौन है? रामचंद्र शुक्ल। तो इसमें जैसे मुंशी प्रेमचंद जी की बात करें तो ये उपन्यासकार हैं, ठीक है ना, उपन्यासकार हैं, है ना। जयशंकर प्रसाद जी की बात करें तो ये नाटककार के रूप में आपके प्रसिद्ध हैं, ठीक है ना। ऐसे ही महादेव वर्मा ये रेखा चित्रकार हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से एक जो है विशेष तौर पर अगर नाम आता है आलोचना में तो आपका यहां पर है रामचंद्र शुक्ल जी। तो पहला विकल्प आपका यहां पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए 19 नंबर क्वेश्चन है सरदार पूर्ण सिंह का लेखन युग। सरदार पूर्ण सिंह यहां पर द्विवेदी युग के लेखक हैं, ठीक है ना, द्विवेदी युग। तो यहां पर लगाइएगा आप लोग ऑप्शन नंबर खा में सही कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए बीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा सा है, तो चलिए हम इसको इसमें डायरेक्ट आंसर देखेंगे। क्वेश्चन कह रहा है सत्य असत्य कथन है, इनमें से असत्य कथन कौन सा है? तो बाकी के आप लोग पढ़ सकते हैं, जो मैं आपको राइट आंसर बता रहा हूं वो देखिए। देखिए कह रहा है क्वेश्चन यहाँ पर घा नंबर, प्रताप नारायण मिश्र हिंदी प्रदीप के संपादक हैं, जबकि इसके बालकृष्ण भट्ट हैं। तो ये आपका क्या है, असत्य है, मतलब कि यही आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहा है इक्कीस नंबर, इसमें बताया गया कि चौरासी वैष्णवन की वार्ता के लेखक। तो चौरासी वैष्णवन की वार्ता किसकी है? यहाँ पर आपके सामने जैनेन्द्र कुमार हो गया, गोकुलनाथ हो गया, पंडित लल्लूलाल नाभादास। तो इसमें चौरासी वैष्णव की वार्ता आप इसमें लगा लीजिएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर गोकुलनाथ यानी कि खा में, ठीक है ना, गोकुलनाथ आपका राइट आंसर इसका हो जाएगा। चलिए खा नंबर विकल्प सही है। अगला क्वेश्चन, नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई तो किस युग में हुई थी? तो यहाँ पर द्विवेदी युग में या भारतेंदु युग। प्रगतिवाद हो नहीं सकता, छायावाद आपका हो नहीं सकता, यहाँ पर आपका राइट आंसर जो होगा वो होगा द्विवेदी युग, ठीक है ना, क्योंकि बाबू श्याम सुंदर दास जी ने की थी और वो द्विवेदी युग के प्रमुख कवि हैं, ठीक है। तो यहां पर आपका नंबर विकल्प सही कर लीजिएगा। अगला देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन यहां पर है, काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किसने की? तो काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किसने करी थी? रामचंद्र शुक्ल, बाल मुकुंद गुप्त या श्याम सुंदर दास या मिश्र बंधु। तो यहां पर भी आपका गा नंबर विकल्प सही होगा, यानी कि आप लगाएंगे श्याम सुंदर दास में, ठीक है ना। तो गा नंबर आपका यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 24 नंबर है, भारतेंदु युग के लेखक। भारतेंदु युग के लेखक इनमें से कौन से हैं? तो यहाँ पर हो जाएंगे आपके राइट आंसर ऑप्शन नंबर हमारा का विकल्प सही होगा, यानी कि जो प्रताप नारायण मिश्र है, पंडित प्रताप नारायण मिश्र, ये किस युग के लेखक है? तो याद कर लीजिएगा आप लोग, फिर से अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। भारतेंदु युग के ये लेखक हैं पंडित प्रताप नारायण मिश्र जी। अगला देखिए सदल मिश्र की रचना, सदल मिश्र की रचना यहाँ पर कौन सी है? तो यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन है, जिसमें से राइट आंसर आप लगाएंगे ऑप्शन नंबर खा में, यानी कि जो नासिकेतोपाख्यान, ठीक है, ये किसकी है? सदल मिश्र की है। तो इसलिए आप इसमें लगा लीजिए ऑप्शन खा, विकल्प आपका सही हो जाएगा नासिकेतोपाख्यान। छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, भारतेंदु युग के लेखक हैं। भारतेंदु युग के लेखक कौन से हैं? बालकृष्ण भट्ट, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, अध्यापक पूर्ण सिंह या सरदार पूर्ण सिंह बोल सकते हैं, और डॉक्टर संपूर्णानंद है। तो राइट आंसर आप यहाँ पर लगा लीजिए बालकृष्ण भट्ट, यानी कि ऑप्शन का हमारा इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा पहला विकल्प। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है, हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा किसने दी? तो हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को गद्य काल किसने बोला था? तो यहाँ पर राइट आंसर लगाएंगे हम लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर गा में, ठीक है, क्योंकि अगर बात करें तो ये आधुनिक काल को बोल रहा है, ठीक है ना, आधुनिक काल को, और फिर आपको गद्य काल पूछ रहा है, तो यहाँ पर भारतेंदु सॉरी भारतेंदु हरिश्चंद्र नहीं होंगे, यहाँ पर होंगे आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल। इसमें काफी सारे स्टूडेंट कंफ्यूज होंगे जो कि भारतेंदु हरिश्चंद्र को लगा के आएंगे, तो इसमें आपको गा नंबर विकल्प सही करना, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो यहाँ पर आपके सामने 28 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं। कहा गया इस क्वेश्चन में कि भारतेंदु युग के उल्लेखनीय पत्रकार हैं। तो भारतेंदु युग के उल्लेखनीय पत्रकार का अगर नाम की बात करी जाए तो फिर आपका बालकृष्ण भट्ट का नाम आएगा। किसका? बालकृष्ण भट्ट जी का नाम आएगा, तो आप लगाएंगे यहाँ पर ऑप्शन खा में, ठीक है, दूसरा विकल्प कर लीजिएगा। अगला देखिए उनतीस नंबर क्वेश्चन है, कौन सा युग हिंदी गद्य के उत्कर्ष का सूर्योदय काल माना जाता है? हिंदी गद्य, गद्य को जानते हैं ना, एक होता है हिंदी काव्य यानी कि हिंदी पद्य और एक होता है हिंदी गद्य। तो गद्य की अगर बात करें तो यहाँ पर अगर सूर्योदय यानी कि जो शुरुआत, सूर्योदय वर्ड को आप समझ सकते हैं, यानी कि जो शुरुआत हो, अच्छी शुरुआत हो, तो यहाँ पर भारतेंदु युग का ही नाम आएगा, है ना, भारतेंदु युग। तो इसमें आप लगा लीजिएगा ऑप्शन नंबर का विकल्प पहला आपका इसमें सही हो जाएगा। यहाँ पर हिंदी गद्य का जो है सूर्योदय काल भारतेंदु युग से माना जाता है, जिसके प्रमुख जो लेखक थे जिनके नाम पर रखा गया भारतेंदु हरिश्चंद्र थे। तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, हिंदी गद्य साहित्य के जनक माने जाते हैं, तो फिर से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन गा, जो कि मैंने अभी आपको जस्ट बताया। तो गा विकल्प यहाँ पर आप लोग बिल्कुल सही कर देंगे। इकतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, इसमें करा भारतेंदु युगीन गद्य की समय सीमा क्या है? तो भारतेंदु युग के जो गद्य हैं उसकी जो समय सीमा है वो आपकी है 1850 से 1900 ईस्वी तक, ठीक है ना। 1850 से याद रखना, 1850 से 1900 ईस्वी तक यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, भारतेंदु युग से पूर्व गद्य के लेखक मुंशी सदा सुखलाल, रामचंद्र शुक्ल, बालकृष्ण भट्ट या महादेवी वर्मा। तो भारतेंदु युग से पूर्व की बात करेंगे तो इसमें आपका नाम आ जाएगा बालकृष्ण भट्ट, ठीक है। तो यहाँ पर सॉरी आप इसमें लगाएंगे बालकृष्ण भट्ट तो भारतेंदु युग के हैं, इसमें लगाइए मुंशी सदा सुखलाल, ठीक है ना, का नंबर विकल्प आप इसमें लगा लेंगे, ठीक है, पहला ऑप्शन। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, प्रारंभिक गद्य लेखकों में दो राजाओं में से एक हैं, तो यहाँ पर राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद हैं या मुंशी सदा सुखलाल हैं। तो इसमें देखिए आपको राजा शिव प्रसाद सितारे हिंदी में लगाना, क्योंकि दो राजाओं में से एक आपका यहाँ पर यही होंगे, ठीक है ना। तो लगा लीजिए आप लोग यहाँ पर इसमें ऑप्शन नंबर गा में, ठीक है ना, राजा भोज का सपना आपको याद भी आ रहा होगा कुछ। चलिए जानते हैं सुख सागर के लेखक, सुख सागर किसका है? तो मुंशी सदा सुखलाल जी का है। किसका है? ऑप्शन का नंबर यहां पर आप लगाएंगे मुंशी सदा सुखलाल जी का है सुख सागर, ठीक है ना। अगला देखिए, हरिश्चंद्र को भारतेंदु की पदवी से सुशोभित किया गया, कब सुशोभित किया गया था? तो देखिए हरिश्चंद्र जी का नाम जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र यानी भारतेंदु की पदवी से कब सुशोभित किया गया, यानी कि कब जो है भारतेंदु युग का जो है समय की शुरुआत हुई या कब ये नाम रखा गया। तो राइट आंसर आप लगाएंगे ऑप्शन गा में अठारह सौ किस में, अस्सी ईस्वी में, ठीक है ना, अठारह सौ अस्सी आप इसमें कर लीजिएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए यहाँ पर है कि शिव प्रसाद सितारे हिंद किस युग के, जो राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद हैं ये किस युग के लेखक हैं? तो लगाएंगे हम लोग यहाँ पर भारतेंदु युग से पूर्व के, कब के हैं? भारतेंदु युग से पूर्व के लेखक ये माने जाते हैं। सैंतीस नंबर देखिए, नासिकेतोपाख्यान की रचयिता, तो मैंने आपको बताया सदल मिश्र के, कौन है? सदल मिश्र। तो खा नंबर विकल्प आपका सही हो गया, यहाँ पर लगा लीजिएगा आप लोग ऑप्शन नंबर खा, ठीक है ना। अगला देखिए यहाँ पर अड़तीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से, निम्नलिखित में से किस रचना के लेखक गोसाई विठलनाथ हैं? तो राइट आंसर जाएगा आपका चौरासी वैष्णवन की वार्ता, ठीक है ना, चौरासी वैष्णवन की वार्ता जो आपकी किसकी है, गोसाई विट्ठलनाथ की, गोकुलनाथ की सॉरी। तो इसमें आप लोग यहाँ पर जो है खा नंबर विकल्प सही कर लीजिएगा। और देखिए उनतालीस नंबर क्वेश्चन, श्रृंगार रस मंडन के रचयिता, श्रृंगार रस मंडन के रचयिता कौन है? तो आपका गोसाई विट्ठलनाथ, ठीक है ना। यहाँ पर भी आप लोग लगा लीजिएगा ऑप्शन नंबर गा में। अष्टयाम किसका है? तो भैया नाभादास जी का है। देखिए यहाँ पर आपका क्या है, भादास लिखा है, तो इसको सही कर लीजिए, चलिए, है ना। तो यहाँ पर नाभादास हो जाएगा, है ना, नाभादास अष्टयाम, तो इसका कर लीजिएगा ऑप्शन का, यहाँ पर भादास लिखा, नाभादास कर लेना है। अगला देखिए यहाँ पर है फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ स्थित था? तो फोर्ट विलियम कॉलेज मैंने आपको बताया कलकत्ता में। कहाँ है? कलकत्ता में। तो हम लोग का नंबर विकल्प इसमें बिल्कुल सही कर देंगे। बयालीस नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है निम्नलिखित नामों में से कौन सा लेखक खड़ी बोली गद्य का प्रारंभिक लेखक है? तो खड़ी बोली गद्य का प्रारंभिक लेखक की अगर बात करें तो यहाँ पर राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन का, यानी कि जो राम प्रसाद निरंजनी है, ठीक ना, राम प्रसाद निरंजनी, ये आपके बिल्कुल इसमें सही हो जाएंगे, तो ऑप्शन का हम लोग यहां पर लगा लेंगे। इसके बाद देखिए आदिकाल की रचना नहीं है, आदिकाल की रचना कौन सी नहीं है? तो यहां पर आपके सामने मृगावती, ठीक है ना, मृगावती, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा यहां पर ऑप्शन नंबर घ, ठीक है ना, इसको कर लीजिएगा। अगला देखिए यहाँ पर आपके सामने, क्योंकि ये वृंदावन लाल वर्मा जी के, याद रखिएगा। इसके बाद देखिए खड़ी बोली गद्य के विकास का प्रारंभिक युग कौन सा है? तो खड़ी बोली गद्य के विकास का जो प्रारंभिक युग यानी कि पहला, ठीक है ना, शुरुआत का, तो आपको मैंने बताया कि भारतेंदु युग से जो है शुरुआत हुई थी। किससे? भारतेंदु युग से। ये काफी ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है सारे के सारे, तो गा नंबर विकल्प आप लोग सही कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा सा है, क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में असत्य कथन बताइए। तो राइट आंसर यहाँ पर आप देखिए लगा देंगे ऑप्शन गा में, यानी कि कह रहा है कि गद्य में लय, यति एवं आदि का महत्व। देखिए अब यहाँ पर ये क्यों सही है, देखिए जो आपका कोई पाठ है, मान लीजिए कोई गद्य जो होता है, जैसे कि आप वासुदेव शरण अग्रवाल जी का कोई चैप्टर ले लीजिए, उसमें जो है गद्य में जो है आपका कोई लय, लय यति ये सब चीज़ें का कोई महत्व नहीं होता है, तो गा नंबर विकल्प आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। चलिए छियालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी रचना जटमल की है? तो भैया यहाँ पर आपके सामने गोरा बादल की कथा, कौन सी रचना? तो गोरा बादल की कथा जो है ये जटमल जी की है, तो खा विकल्प आप इसमें बिल्कुल सही कर देंगे। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, गोरा बादल की कथा के लेखक, तो भैया अभी जस्ट मैंने बताया जटमल, ठीक है ना, तो यहाँ पर खा विकल्प आपका सही हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो है ना इधर उधर घुमा के पूछता है, तो फिर आपको वहां पर प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अड़तालीस नंबर देखिए यहां पर क्वेश्चन कह रहा है कि प्रेम सागर के रचनाकार, प्रेम सागर किसका है? तो लल्लू लाल जी का है, किसका है? पंडित लल्लू लाल का, तो यहां पर हम लोग लगाएंगे ऑप्शन खा में, ठीक है। उनचास नंबर देखिए, लहरों के राजहंस तो भैया किसका है? ये मोहन राकेश जी का है। किसका है? लहरों के राजहंस मोहन राकेश की कृति है, तो यहाँ पर आप लोग लगा दीजिएगा ऑप्शन नंबर खा में। चलिए अगला पचास नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, भारत दुर्दशा रचना है। भारत दुर्दशा किसकी है? जयशंकर प्रसाद जी की, रामकुमार वर्मा की, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की या श्याम सुंदर दास की। तो राइट आंसर लगाएंगे हम लोग भारतेंदु हरिश्चंद्र में, ठीक है ना। भारत दुर्दशा ये किसकी है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का यहाँ पर नाटक है। चलिए तो ये पूरे के पूरे हमने कितने पचास क्वेश्चन आपके करा दिए हैं।
और ऐसे ही आपकी लगातार सीरीज चलती रहेगी, जो भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको चैनल पर बने रहना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो लाइक कर देना है आपको, ताकि आपसे आने वाली वीडियो एक भी मिस ना हो। और आपको कमेंट में बताना है कि 50 में से आपने कितने क्वेश्चन बिल्कुल सही किए हैं, ठीक है ना, ताकि मुझे पता चल सके आपका स्कोर कैसा है और आपकी तैयारी कैसी है, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।